हेलो एव्रीवन वेलकम टूवर चैनल अरंटेकुर एकेडमी प्रिवेस वीडियो में हमने नुट्रिशन एनिमल चैप्टर टू इसका फर्स्ट पढ़ा था अब सेकेंड पार्ट में हम स्टार्ट करेंगे यहां तक हमने कर लिया था हम डाइजेशन पढ़ रहे थे और सबस्तेशच पढ़ा तक तक बाइब थाक क्यारे में फूट गैसे पास 옥ा और कैसे आगे डाइजेस्ट होता है देटेल में पढ़ेगे फ्र स्वेलो करते हैं निगलते हैं वो फूड़ पाइप में जाता है फूड़ पाइप रंस अलॉंग दा नैक और फूड़ पाइप जो है वो हमारी नैक में होता है और चैस्ट और वो चैस्ट तक जाता है फूड़ पूश्ट डाउन बाय मौमेंट ऑफ दा वाल फूड़ पाइ एक्चुली इस मोमेंट टेक्स प्लेस थ्रूवाओ दा एलिमेंटरी कैनल और यह जो प्रोसेस है यह एलिमेंटरी कैनल में होती है एंड पुशेश दा फूड डाउनवर्ड और जो फूड है वो नीचे की तरफ पूश होता है सत्षिक में birds और कई बार जो है वो फूड एक्सेप्ट नहीं करता हमें कोई प्रोलं होती है यह फिर इनडाइजिशन की यह फिर फूड पॉजनींग की प्रोल्फं फोल वमिटेड आउड कर दिया जाता है बिंस हमें उल्टी हो जाती है और बहार भाणा निकल जाता है नेट्स्ट है इस्टमक अब फूढ़ के बाद में जो फूड है वह स्टमक में जाता है इस्टमक देखिए है यहापर इस तरीके का होता है जो खती है निप हमारे ऊपर से बारे में पड़ते है insult कि दो n कमकले जो इसको थोड़ा में जूम कर लेते हूं स्टमक जो है इसकी वाल जो होती है दिवारे मोटी होती है बैक की तरह होता है यह और यह जे शेप में होता है देखिए जे जेसा शेप है इसका कुछ इड़ इस दांड वाइडेस्ट पार्ट और यह सबसे ओरल पार्ट होता है आपको है परविएस वी स्टमक तक जो भी पार्ट्स होते हैं वो सारे रिल्मेंटरी के पाइड और यह फूट से इसको फूट होता है एक एंड पे तो इसके food pipe जो है वो जुड़ा हुआ होता है दूसरा एंड इसका small intestine से जुड़ा होता है दे मॉकस PROTECTS LINING OF THE STOMAK मॉकस जो होता है यह लाइनिंग जो धीवार होती है अंदर वाली स्टरमक के व्यूस को PROTECTS करता है बचां से रखता है इसे and the acid kills many bacteria or acid जो होती है वो बहुत सारे bacteria को किल कर देती है इसलिए हमारे लिए एसिड भी प्रोटेंट होती है जो मैं स्टमंक में पाई जाती है यह सीड जो है इसका एक्सेश्टिव प्रोडेक्शन हो जाता है तो हम उसे एसीडिटी भी कहते हैं वह इसी के कारण होती है इसी एसी एक्षिट के कारण प्रोटीन को सिंपलियर सबस्टेंस में ब्रैकडाउन कर देते हैं तोट देते हैं जिसे फूड है वह डाइजिस्ट होना स्टार्ट हो जाता है अभी स्टमंक की वर्किंग के बारे में जो है वह दिया गया है तो आप इसको पढ़ना जरूर ज्यादा इंपॉर्टेंट तो है लेकिन आपको पढ़ना चाहिए अब है स्मॉल इंटेस्टाइन अब फुट जो है वह स्टमक के बाद स्मॉल इंटेस्टाइन में आता है इंटेस्टाइन देखिए टू होती है लार्ज इंटेस्टाइन होती है यह जो अंदर आपको दिखाई दे रही है यह होती है स्म आपको दिखाई दे रहे हैं पाइप जैसे यह होती है स्मॉल इंटेस्टाइन जाता है आपको देखिए इस पिक्चर में दिखाई दे रहा होगा कि यहां से जो है यह स्मॉल इंटेस्टाइन से जुड़ा हुआ है हमारा जो स्टमक है यह और स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद में फुट जो है वो लार्ज इंटेस्टाइन में जाता है तो अब स्मॉल इंटेस्टाइन में इसका जो बाकी का बच्चा प्रोसीजर होता है डाइजेशन का वो ब्लेभर और पैनक्रियास और इसको लीवर को मिलते हैं अ कि भी वह और इसे इत्मक्रेट का उडमकू ऐल को एसका वाल की है लेवर का और जो मिलते हैं ने दीछ Oooh वेकिश लेवर ऑभांटी ए इस यह अ जो होता है यह जालपी प्रेत श्रतव प्रेंट इसमें दिखाती हुआ आपको यह होता है लीवर हमारा यह यह यहां पाया जाता है यह पहलान Eh ऐङन लार्डय के लिए भॉड़े की सबसे लाघेस्ट ग्लैंड हैं बड़ी गरंटी है देख सकते हैं आप इसका साइज स्टमक से भी बड़ा दिखाई दे रहा है आपको तो यह सबसे बड़ी ग्लैंड है हमारी बॉडी में प्रक्टव्ला को नार्जेस्स लेंडे बड़ी इसे अन तरी बैऩ बैडर याद रखना है आपको एक वह रीव ने परेट करता है वह आपको दध्यान रखना हाइज शेकशन दूर्द करताों है वह छाब इनन फेल जर्दा लाओन ऑफार से system, reflect the को डाइजिस्ट करने में हल्प करता है बाइल जूस पैंक्रियाज जूस एक्ट ओन कार्बो हाइडरेट और जो पैंक्रियाज जूस होता है पैंक्रियाज से निकलने वाला जो धूस होता है उसे पैंक्रियेटिक जूस कहते हैं तो वो कार्बो हाइडरेट के उपर एक्ट करती है और फैट के उपर एक्ट करती है और साथ में प्रोटीन पे और उनको सब को चेंज कर देती है simpler forms में, simple form में change कर देती है, यह compound form में होते हैं और उनको यह simple form में change कर देती है The partly digested food now reaches the lower part of the small intestine where the intestinal juice completes the digestion of all components of the food जो partly digested means जो आधा digest हुआ food होता है, वो lower part में जाता है, small intestine के और वहां उसको digest जो intestinal juice होता है, वो complete करता है digestion की process को, intestine के अंदर जो juice रहता है, मौजूद वो process को complete कर देता है The digestion of all components of the food और सारे components जो है carbohydrates, fat, protein अभी को digest कर देता है The carbohydrates get broken into simple sugar such as glucose और ये simple sugar में इसे तोड़ देता है जैसे कि glucose, fat into fatty acid और glycerol, जो glucose है वो glycerol में चेंज हो जाता है और fat है वो fatty acid में चेंज हो जाता है The proteins into amino acid और proteins हैं वो amino acid में चेंज हो जाता है, ध्यान रखना है आपको ये Absorption in small intestine Small intestine में जो है food digest हो रहा है उसके साथ में उसका absorption भी होता है food का The digested food can now pass into the blood vessel और अब ये digested food है ये blood vessels में चला जाता है इन wall of intestine जो की intestine की wall से जुड़ी होई जो blood vessels होती है This process is called absorption और ये process कहलाती है absorption The inner wall of the small intestine है thousands of finger like outgrowths और जो inner wall होती है इसमें finger की तरह बहुत सारी outgrowths होती है These are called willy और ये willy ये willis कहलाती है एक होती है उसे willis कहते हैं singular form में और सभी को willy कहा जाता है The willy increase the surface area for absorption of the digested food और willy जो होती है ये surface area को बढ़ा देती है चूंकि अगर इस तरीके से ये wall है और इस wall में ये willies जो है ये ऐसे अंदर की तरफ बनी होती है फिंगर की तरह होती है तो इसका जो area होता है वो बढ़ जाता है देखिए इस तरीके से जो area है वो intestine का बढ़ गया है क्योंकि इतना food को इतना घूमके घूमने को space मिल जाता है और वो area बढ़ जाता है तो ये absorption को बढ़ा द देती हैं जो विल्ली है एगा है डायेशटेड फूड इच वील जाती है और सारी प्लिड वेसलों को यॉविल्यद होती है एक जाल घ् deutsche माईबटी मेटेरियन मैं को सब्सक्राइब थैसे मेरेhmen मिल तच्राइब material को absorb कर लेती है the absorbed substance are transferred via the blood vessels और ये blood vessels के तुरू transfer कर दिये जाते हैं to the different organs of the body body के different organs को transfer कर देते हैं where they are used to build complex substance जहां इनसे complex substance है वो बनाए जाते हैं such as protein required by the body जैसे कि protein जो है ये भी एक complex substance है this is called assimilation और ये process जो है ये assimilation कहलाती है in the cell glucose breakdown with the help of oxygen into carbon dioxide and water और जो glucose है ये breakdown होता है oxygen की help से जो कि हम सांस के साथ में अंदर लेते हैं और उससे carbon dioxide and water release होता है जब oxygen को काम में लिया जाता है तो वो carbon dioxide और water में ब्रेक हो जाती है और energy release होती है the food that remains undigested and unabsorbed into the large intestine अब जो food undigested बचा है जो कि अभी small intestine में digest नहीं हो पाया है वो इस large intestine में चला जाता है ये large intestine है अब बचा हुआ food जो undigested है वो large intestine में digest होता है कैसे होता है वो देखते है the large intestine is wider and shorter than small intestine ये small intestine से wider होती है wider में चोड़ी होती है इसलिए इसे large intestine कहते हैं लेकिन small होती है लंबाई में कम होती है it is about one point five meter in length वो seven point five थी और ये one point five meter है its function is to absorb water इसका काम water को absorb करना है and some salt from the undigested food material जो undigested food material है इसमें से water जो होता इसको और कुछ important salt होते है उनको absorb कर लेती है salt में सिर्फ नमक ही नहीं होता है salt में कोई भी मिन्रल्स होते हैं वह सॉल्ट में काउंट होते हैं the remaining waste passes into the rectum और जो बचा हुआ वेस्ट होता है जिसमें से अब मिन्रल्स वगेरा सब एब्सॉर्ब कर लिए गये हैं salt water भी एब्सॉर्ब कर लिया गया है वह अब जाता है रेक्टम में and remains there as a semi-solid faeces और यह semi-solid faeces के रूप में faeces मिस मल के रूप में रहता है दा faeces faecal material is removed through the anus from time to time और यह एनस के दवारा बाहर निकाल दिया जाता है time to time this is called agation और इसे agation कहा जाता है agation means जो मल है हमारी बॉड़ी के अंदर उसे बाहर निकालने की प्रोसिस को agation कहते हैं no digestive in grass eating animals अब जो grass at इनिमल्स होते इनका देखिए digestive system यह दे रख़ा है हमसे अलग होता है उसकी हमारे जैसा नहीं होता है यह आप यह काहँ का देख सकते हैं यह हमारी तरह नहीं है हमारा जो digestive सिटम था घ्रो संवशनां सिस्टम जो है वो अलग होता है उसके बारे में देखते हैं आपने देखा होगा कि काउ बफेलो जो ग्रास इटिंग अनिमल्स होते हैं यह चुविंग करते रहते हैं चबाते रहते हैं उनके मुँ से जाग निकलता रहता है और उस टाइम पर कुछ नहीं खारे होते हैं तो भी जब आते रहते हैं तो यह क्यों करते हैं उसके बारे में देखते हैं एकचुली धेख वीक्ली सेलो दा gros एंड एन इस्टॉर इंद पार्ट ऑफ दे स्टॉमख यह क्या हैं जब इनके आगे ग्रास या घंस होती है तो तो उसे स्वैलो कर लेते हैं निगल जाते हैं सीधे ही और बहुत सारी क्वांटिटी में स्वैलो कर लेते हैं और उसको इसकी स्टमक के अंदर स्टॉर कर लेते हैं और इस स्टमक को यह कहते हैं रियुमन जो होता है रियुमन में स्टॉर कर ली जाती है जो ग्रास होती है यह यह फूड गैट्स पार्शि और यह ज foul कर्ड है और इसको ड्यान से सुनना है यह कोशियन को इंपोर्टेन्ट है इसका आपका एक्जाम में पूछा जाता है क्यों पुछ सबाइब अपते है आपको यह कोपी में भी करना यह जाना धर प्ंधायาक्रत है तो आपका क्वेश्चन वो ऐसे पूछा जाता है आपसे की वाट इस रूमिनेंट कौन होते हैं और write about the process of rumination, rumination के बारे में बताईए, तो इस टाइप से आप से कुछ भी question पूछा जा सकता है, तो ये आपको write and learn करना है, इतना paragraph जो है, digestion in grass eating animals वाला ruminants तक ये पूरा आपको करना है, the grass is rich in cellulose, अब एक question ऐसा पूछा जाता है, कि जो ruminants होते हैं, वो ही क्यों digest कर पाते हैं, grass को हम लोग क्यों नहीं कर पाते हैं, तो उसके लिए ये answer है, the grass is rich in cellulose, grass के अंदर बहुत जादा cellulose पाया जाता है, type of carbohydrate, carbohydrate का ये एक type है, इन ruminants like cattle, deer, etc, bacteria present in human, help in digestion of cellulose, इनके जो ruminants होते हैं, इनकी body के अंदर बैक्टीरिया होते हैं, जो की digest करने में help करते हैं cellulose को, जो हमारे अंदर नहीं पाया जाते हैं, many animals including humans cannot digest cellulose और बहुत सारे animals और human भी है, वो cellulose को digest नहीं कर पाते हैं, क्योंकि उनके अंदर ये बैक्टीरिया नहीं पाया जाते हैं, तो ये उस question का answer है, अगर आपसे question पूछा जाए, why human cannot digest grass या फिर other animals हैं, वो grass को digest क्यों नहीं कर पाते हैं, तो उसका answer यहां से, यहां तक होगा, ये भी important है, ये भी आपको copy में write करना है, animals like horses, rabbit, etc. have a large sack like structure called sackum between the osophagus and the small intestine, इनका एक sack की तरह structure होता है, और ये small intestine और osophagus के बीच में होता है, the cellulose of the food is digested here, और जो cellulose होता है, वो यहीं digest होता है, by the action of certain bacteria which are not present in human, जो कि human में नहीं पाये जाते हैं, ये यहां पर आप देख सकते हैं, ये जो diagram है, इसमें ये बीच का जो structure है, ये इनका digest करने का काम करता है, ये जो structure है, ये food pipe है और intestine है, इसके बीच में पाया जाता है, और यहां पर ही जो grass होती है, वो store होती है, इखटी होती है, undigested जो grass है वो, और ये grass eating animals में पाया जाता ह feeding and digestion in amoeba अब amoeba जो है वो कैसे feed करती है और कैसे digest करती है उसके बारे में पढ़ेंगे यह देखिए amoeba है single cell organism है यह micro organism है तो यह कैसे food इसका कोई mouth नहीं होता है तो यह food को कैसे खाती है और कैसे उसे digest करती है और कैसे waste को बाहर निकालती है उसके बारे में पढ़ेंगे यह आप amoeba का structure देख लीजिए ऐसा होता है amoeba is a microscopic single cell organism है यह single cell organism है found in pond water और यह तालाब के पानी में पाई जाती है amoeba has a cell membranze इसकी एक cell membranze membranze में जिल्ली होती है a rounded dense nucleus and many small bubbles like work in its cytoplasm यह देखिए bubbles की तरह है छोटे छोटे आपको इसके उपर दिखाई दाए रहे है वोकिल्यूज होते हैं यह cytoplasm में पाई जाते हैं इसके amoeba constantly changes its shapes and position amoeba जो है यह एक ऐसा जीव होता है जो अपना shape आकार change करता रहता है position भी change करता रहता है it pushes out one or more finger like projections called pacidopedia एक यह प्रोजेक्शन से जादा होती हैं क्योंकि छेप change करता है यह düşYour ट्रोजेक्शन चेंज होती रहती हैं तो यह देखे फिंगर की तरह है आपको दिखाई दे रही हैं तो यह पेसेडोपीडिया कहलाती है और false feet जिसे false feet भी कहा जाता है नकली पैर कहते हैं जिसे false means नकली होता है for movement and capture of food और ये movement के भी काम आती है और food को capture करने के भी आप यहाँ देख सकते हैं ये जो दो पेसेडोपीडिया है इसके finger like structure है इसके बीच में यह food है तो यह food को trap कर लेती है फसा लेती है इनके बीच में तो यह food को भी capture करने के काम में आती है Amoeba feeds on some microscopic organism, amoeba जो है यह भी खुद के जैसे ही छोटे organism को खाती है When it senses food, it pushes out pacidopedia around the food, जब इसको sense होता है कि अपने आस पास कोई food है तो वो अपने pacidopedia को बाहर निकालती है food particles के चारों तरफ and engulf कर लेती है उसे अपने अंदर absorb कर लेती है The food becomes trapped in the food workilio और जो food है वो food workilio में फस जाता है, trap हो जाता है Digestive juices are secreted into the food workilio और digestive juice जो होते हैं वो food workilio से secret किये जाते हैं, निकाले जाते हैं They act on the food और food के उपर वो act करते हैं और उसे breakdown करते हैं into simpler substance Gradually the digested food is absorbed और दीरे दीरे यह जो digested food है यह absorbed कर लिया जाता है The absorbed substance are used for growth, maintenance and multiplication और जो digested food होता है यह substance होते हैं यह growth के लिए maintenance, body की maintenance के लिए और multiplication, multiplication means होता है अपने जैसे और जियों को जन्म देके बढ़ाना अपनी संख्या को multiply करना बढ़ाना उसे multiplication कहते हैं Multiplication में help होती है इससे food की वज़े से the undigested residue जो undigested residue होता है बचावा food होता है इस एक्सपेल्ड आउटाइड बायदा वोकेल्यो और यह एक्सपेल्ड कर दिया जाता है वोकेल्यो के तुरू वोकेल्यो जो होता है यह जिससे वह food एब्सॉब करती है अमीबा उसी से वह बाहर निकाल देती है जो undigested या waste जो material होते है बाडिज के वह वापस जहां से एब्सॉब किया था वहीं से वह बाहर निकाल देती है waste material को the basic process of digestion of food and release of energy is the same in all animals और सभी में यह process सेम होती है सभी animals के अंदर तो यह आपका chapter है इसमें आपने क्या क्या पढ़ा है वो chapter recall यहां दिया है इसको भी आप जरूर पढ़ा किजिए important है यह भी इसमें आपको questions के आंसर भी काफी मिल जाते हैं आपके लगबग question के answer is जो food chapter recall है इसके अंदर आपको मिल जाएंगे और करवाने क्या जो है वो हम exercise और question answer है यह next video में आपको हैंगे अभी नहीं करवारियों में तब तक आपको यह अपने आप ढूंडने हैं चैप्टर आपने दोनों वीडियो में पढ़ी लिया है complete कर लिया है अब इससे आपको exercise complete करनी है question answer complete करने true false match the column यह तो आप easily कर लेंगे fill in the blank chapter आपने अच्छे से समझ लिया है तो यह बिलकुल simple है और इनको में next video में करवाओंगी तब आप match कर लेना कि आपने सही की हैं कि नहीं तो यह आपका homework है आपको सभी को करने हैं यह ठीक है तो next video में हम इसके question answer करेंगे